नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे A&M first year में theory papers कितने होते हैं और practical papers कितने होते हैं और उनमें कितने marks होते हैं और full marks कितने होते हैं और passing marks कितने होते हैं इन सब के बारे में बात करेंगे तो दोस्तो जो A&M का first year जो होता है उसमें total जो theory papers होते हैं ये चार theory papers होते हैं ठीक है तो चार theory papers होते हैं और दो जो होते हैं ये practical papers होते हैं दो तो चलिए देख लेते हैं कि theory papers जो होते हैं वो कौन कौन से होते हैं यहां पर देख सकते हैем theory paper जो 1 होता है यह community health nursing का होता है और second theory paper होता है यह health promotion पर होता है जो third theory paper होता है वो primary health care nursing पर होता है और fourth theory paper होता है होता है एगर practical papers की बात करें तो practical में दोस्तों यहाँ पे आपको community health nursing nursing and health promotion पे आपको practical होगा पुछा जाएगा इसमें और इसमें आपको जो total marks होंगे practical में 100 marks होंगे practical one में और जो practical paper जो दूसरा होगा इसमें child health nursing का आपको सवाल पुछा जाएगा जिसमें की total आपको marks रहेंगे 100 और theory papers की बात करें तो यहाँ जो theory papers आपको पूछे जाएंगे उसमें जो external assessment होगा मतलब external जो भी exam होगा उसमें 75 full marks होंगे और internal जो exam होगा आपका assessment होगा इसमें 25 marks होंगे और आपको जो time दिया जाएगा यह 3 घंटे का दिया जाएगा हर एक papers में वैसे ही होता है कि theory papers जितने होंगे उसमें 75 marks होंगे और internal जो assessment होगा internal जो exam होगा उसमें 25 marks होंगे और सारे के सारे में आपको 3 घंटे का time दिया जाएगा theory papers में और उसके बाद अगर बात करें कि passing marks कितना होता है तो दोस्तों जैसे मान लेते हैं कि theory paper 1 है यह community health nursing का इसमें 75% जो होगया आपका external exam का और 25 होगया internal exam का तो इसमें जो total marks होगया कितना होगया hundred होगया और इस paper में जैसे community health nursing का paper है hundred marks का होगया और इसमें जो आपको passing marks होगा यह 50 marks का होगा ठीक है मतलब आपको 50 marks आपको लाने होंगे 50% आपको marks लाने होंगे या फिर बोल सकते हैं 50 marks आपको लाने होंगे तो 50 marks जब ले आएंगे आप तो आप पास हो जाएंगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप हमारे इस चैनल में नए भीवर हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लें ताकि A&M, G&M या फिर नर्सिंग से रिलेटेड कोई भी अपडेट्स आए तो आपको सबसे पहले मिल पाए